Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। देखिए आज कितनी अच्छी मूवमेंट आ रही है, ये हमने अपने टेलीग्राम चैनल में कैप्चर की है और फिलहाल भी एक ट्रेड जो है चल रही है nifty में। यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। देखिए ये बॉक्स बना हुआ दिख रहा है आपको, तो इस बॉक्स के ऊपर ये ट्रेड निकल चुकी है। ये क्या हो रहा है, यहाँ पे जो एसएल लेंगे ऊपर की तरफ, ये जो आपको एसएल दिखाई दे रहे हैं ये वाले मार्केट इन्हें लेने के लिए जा रहा है। banknifty में तो देखिए आज बिल्कुल गजब भी है। banknifty में हमने ये ट्रेड पकड़ी है पूरी, ये वाली यहाँ से यहाँ तक की, ये 622 पॉइंट्स है। मैं आपको अपना टेलीग्राम दिखा देती हूँ। ये देखिए टेलीग्राम का यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये देखिए आपके सामने है जो nifty में अभी मैंने आपको बताया जो ट्रेड दी गई है। और ऐसे में जो इंडेक्स ज़्यादा मूवमेंट कर रहा हो ना, जैसे आपको दिखाई दे रहा है कि nifty कम मूवमेंट कर रहा है तो banknifty अच्छी मूवमेंट कर रहा है, तो ऐसे में आपको ये हो चाहिए कि आप उस इंडेक्स में ज़्यादा करें जहाँ पे कि रैली अच्छी चल रही है। देखिए ये मैंने ये स्टॉक का दे रखा है इसमें, जो मैंने एक वीडियो में स्ट्रैटेजी बताई थी, और ये वो ऑडियो के थ्रू मैंने यहाँ मेन चैनल पे शेयर कर रखा है, जो ट्रेड मैंने प्रीमियम ग्रुप में ऑडियो के थ्रू किस तरीके से समझाया था। और ये ट्रेड हमने यहाँ पे आपके सामने ये है श्योर शॉट स्ट्रैटेजी की वजह से पकड़ी थी। और आप वो भी नहीं अगर जानते हैं तो भी देखिए इसमें आप एस एल वाइज भी बहुत आराम से मार्केट को पकड़ सकते हैं। देखिए मैंने आपको कल बताया था, कल के वीडियो में आपको ये बताया था कि देखिए यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन लिया, उसके बाद नीचे एसएल नहीं है, तो जब कल एसएल नहीं थे मार्केट के लिए नीचे, तो आज कैसे मार्केट के लिए नीचे एसएल हो जाएंगे। कल देखिए मार्केट वही रिपीट कर रहा है बार बार, सेम बार बार वही चीज़ करता है मार्केट। इसमें क्या हुआ था, इसमें ये हुआ था कि ऊपर एसएल नहीं थे, मार्केट ने क्या किया, हरी कैंडल डाली, ट्रैपिंग के लिए डाली ना, ये किस लिए डाली, फिर आ गया नीचे, सॉरी फिर ये नीचे आ गया इस तरीके से, यहाँ पे ये आ गया नीचे। आज क्या हुआ, जब नीचे एसएल नहीं है तो क्या हुआ, ये इसने ट्रैपिंग के लिए इतनी रेड कैंडल डाली, क्यों डाली भाई, क्या हो रहा है यहाँ पे, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है आपके सामने है। यहाँ पे क्या बनाई, इनडिसीजन कैंडल बनाई, बस उसके बाद ये लगातार ऊपर ही ऊपर है, नीचे जाने का कोई मतलब नहीं है ना, नीचे क्यों जाएगा। और मैं आपको चार्ट वैसे करके दिखा देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल एक तरफा मूव है और नीचे तो खाई है, यहाँ पे तो खाई है, तो यहाँ पे करेगा क्या जाके, बस एक तरफा मूव है। और मैंने ये चीज़ कल भी आपको बताई थी। देखिए कल क्या हुआ था, देखिए मैं आपको ये बात बताती हूँ, कल क्या हुआ था मार्केट में। कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि यहाँ पे ये जो डब्लू का बेस है, अगर इसे मार्केट तोड़ता है, यहाँ पे आप जोन लगाइए कोई, यहाँ मतलब रेक्टेंगल लगाइए, अगर इसे मार्केट तोड़ता है तो ये नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है।
और मैं आपको इसमें वो ऑन करके दिखा देती हूँ अपने लाइंस वगैरह जो होते हैं, जिससे कि आपको पता चले। देखिए ये पर्पल जोन लगा रखा है, थोड़ा गंदा रहता है चार्ट, इसलिए मैं थोड़ा इसे आ, वो कर देती हूँ। यहाँ सुबह भी मैंने मेन चैनल पे भी ये ट्रेड दी थी, ये ये जो पर्पल जोन दिखाई दे रहा है, मैंने इसी पे बताया था कि यही सबसे मेन एरिया है, इसके बाद मार्केट या तो नीचे जाएगा या ऊपर में जाएगा। कल के चैनल में मैंने आपको ये भी कहा था कैंडल ब्लेंडिंग का कॉन्सेप्ट देखिए, ये जो एक रेड कैंडल गई है सिर्फ और सिर्फ कैंडल ब्लेंडिंग है और कुछ नहीं है। छोटी छोटी चीज़ें आप जान जाएंगे, मार्केट में बहुत कुछ कर सकेंगे। ये क्या है, विक है, जस्ट एक विक है, ओके, कुछ नहीं है, जस्ट एक विक है। यहाँ पे पाँच मिनट पे दिख रहा है आपको, तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हमारे यहाँ पे ये जो प्राइस एक्शन है इस पे शोशो स्ट्रैटेजी लग रही थी। जब वो स्ट्रैटेजी मैंने देखी तब मैंने यहाँ पे ट्रेड बताई थी अपने ग्रुप में। ये जो पर्पल जोन है और ये जो पर्पल जोन है इसका स्क्रीनशॉट मैंने उस पर भी डाला था और ये एरो बना के भी डाला था कि देखो इसी पर्पल जोन का मेन खेल है, इसे पार कर गया तो ऊपर जाएगा। क्यों क्यों जाएगा, इसलिए कल के वीडियो में भी मैंने आपको ये बताया था कि मार्केट ने क्या कहा, मार्केट ने एक ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल बना रखी है, ये जो रिजेक्शन कैंडल है ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल बना रखी है। अभी तक भी मार्केट ने इसके एसएल नहीं लिए हैं, या इस जगह से जहाँ से मार्केट ने क्या किया है, ये दो बार यहाँ से सेलिंग आई है, इन जोन्स के मार्केट ने एसएल नहीं लिए हैं। तो क्या करेगा, इन्हें लेने के लिए ऊपर की तरफ मार्केट जा रहा है। इस कैंडल को मैंने टारगेट किया था और कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर ये इसे तोड़ेगा, और देखिए ये कैंडल इसने पर्पसली बनाई एसएल लेने के लिए, ठीक है, इस कैंडल पे बहुत एसएल था, उन्हें मार्केट ने लिया, ठीक है। अब आज नीचे जाने का कोई मतलब ही नहीं है, क्यों नीचे जा रहे हो भाई, इसके बाद से डायरेक्ट ही ऐसे ही है। जब यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है, अगर आप ये भी नहीं पकड़ पा रहे हैं कि ये मूवमेंट एकदम से इस तरीके से कैसे हो गया, ये मूवमेंट छूट गया है, कोई बात नहीं। यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन हो रहा है, यहाँ पे आपको कोई ना कोई ऐसी चीज़ दिखाई देगी जिससे कि आप जज कर सकें कि क्या करना चाहिए। ये क्या है, ये वही जोन है, ये वही जोन है जहाँ पे मार्केट कल भी हॉल्ट ले रहा था। यहाँ पे मार्केट क्या करता, या तो ये इस तरीके से नीचे जाता या ये इस तरीके से ऊपर जाता, मगर चूंकि यहाँ पे बहुत एसएल पड़ा है, ठीक है, और ये भी एक डायरेक्ट मूव है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे यहाँ पे एसएल फिनिश हो रहे हैं। तो अब मार्केट को क्या करना चाहिए, ये वाले एसएल लेने चाहिए, वही मार्केट ने करा है।
देखिए मैंने आपसे कहा है कि जो भी ऐसा मोड होता है जहाँ पे ये डिसाइड नहीं हो पाता कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऐसे मोड पे आपको डिसीजन कैंडल ज़रूर से ज़रूर मिलेगी। तो ये जो मोड था ना जो मैंने आपसे अभी कहा, ये वाला कि banknifty में यहाँ पे डायरेक्ट मूव गई है और ये रिजेक्शन कैंडल जो है।
यहाँ पे एसएल नहीं है और ये रिजेक्शन कैंडल के एसएल अभी तक मार्केट ने नहीं लिए हैं या यहाँ पे जो एसएल है ये नहीं लिए हैं, तो ये जो प्राइस एक्शन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो इस प्राइस एक्शन को देखिए, एक तो इस प्राइस एक्शन को देखिए यहाँ से सपोर्ट लेना चाहिए, जो मैंने आपसे कहा डब्लू मिडल से सपोर्ट लेना चाहिए, ठीक है। ये देखिए ये प्राइस एक्शन जो है यहाँ से सपोर्ट ले रहा है। दूसरी बात, इस प्राइस एक्शन में आपको कहीं ना कहीं डिसीजन कैंडल ज़रूर मिलेगी, चाहे आप एक मिनट पे देख लें चाहे आप तीन मिनट पे देख लें। तो यहाँ पे मुझे यहाँ पे अपनी सोशल स्ट्रैटेजी दिखाई दी थी, इस वजह से मैंने ये ट्रेड दी थी कॉन्फिडेंस में, और यहाँ पे ये बताया था कि ये इसके टारगेट लेगा तो ऑब्वियसली that's a call, ठीक है। आप ये देखिए यहाँ पे ये जो दो कैंडल्स दिख रही हैं आपको, ये वाली दोबारा बना देती हूँ थोड़ा सा बड़ा करके, ये देखिए बड़ा कर दिया मैंने। अब यहाँ पे देखिए ये जो दो ग्रीन कैंडल्स दिख रही हैं आपको, ये क्या है, ये डिसीजन कैंडल है। ये देखिए इस डिसीजन कैंडल को यहाँ मारूबुजू ने काटा है, उसके बाद से देखिए कितने अच्छे पॉइंट्स जा रहे हैं ऊपर। तो ऐसे में मैंने, या ये भी डिसीजन कैंडल है, ठीक है, ये भी डिसीजन कैंडल है। ऐसे में मैंने आपसे बताया है डिसीजन कैंडल का वीडियो देखिए आप, market mirror कैंडल स्टिक करके देखेंगे, 40 मिनट का वीडियो है तो आपको मिल जाएगा बहुत आराम से, उसके रूल्स रेगुलेशन सब आपको पता चल जाएंगे। इस तरीके से आप मार्केट में इतनी अच्छी मूवमेंट्स कैप्चर कर सकते हैं।
मगर क्या ये बिल्कुल इस तरह ऊपर चलता ही रहेगा? ये ऊपर बिल्कुल चलता ही रहेगा? ये कहीं ना कहीं ऐसे लेवल पे आके टकराएगा, रेजिस्टेंस लेवल पे, जहाँ पे इसे एसएल क्रिएट करने पड़ेंगे, क्योंकि इतना पैसा थोड़ी ना लग जाता है मार्केट में। उसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम पे, जैसे तीस मिनट पे देख लेते हैं, मान लीजिए तीस मिनट पे इस चार्ट को देखने की कोशिश करते हैं। देखिए अब इस चार्ट में आप ज़रा सा सा कोई रेजिस्टेंस लेवल निकालने की कोशिश कीजिए। देखिए एक रेजिस्टेंस लेवल तो यही है यहाँ पे, क्योंकि अगर आपने मेरा लेवल्स वाला वीडियो नहीं देखा है तो support and resistance market mirror करके आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, वीडियो आ जाएगा। दो पार्ट्स में वीडियो है, पार्ट वन और पार्ट टू। ये देखिए एक लेवल तो यहीं पे और यहीं पे मार्केट क्या कर रहा है, हॉल्ट ले रहा है या रिजेक्शन ले रहा है या फिर सेलर को बिठा रहा है। दूसरा लेवल कहाँ पे है इसमें देखिए, दूसरा लेवल ये रहा। ये जो सिंगल कैंडल है यहाँ पे, ये वाली, ये बहुत ज़्यादा एक रेजिस्टेंस का काम करती है, ओके। और एक यहाँ पे भी, यहाँ पे ये ये जो लेवल है जहाँ पे ये, क्योंकि यहाँ पे भी क्या हो रहा है, यहाँ पे भी ये कैंडल जो है वो कर रही है, रेजिस्टेंस ले रही है, और यहाँ पे भी बेड ऑफ कैंडल्स रेजिस्टेंस ले रही है। एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है जो अभी मार्केट ने लिया है, मतलब banknifty ने लिया है। ये तीन रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ओके। तो इस तरीके से बड़े टाइम फ्रेम पे आप रेजिस्टेंस लेवल्स निकाल सकते हैं। कैसी डायरेक्ट मूव है तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे असल ख़त्म है। अब या तो मार्केट क्या करेगा, यहाँ एम पैटर्न बनाता हुआ गिरेगा, या मार्केट क्या करेगा, ऐसे करेगा और यहाँ पे कुछ कंसोलिडेशन करेगा, फिर ब्रेकआउट देगा। इस कंसोलिडेशन में कहीं ना कहीं आपको डिसीजन कैंडल ज़रूर दिखाई देगी, जिससे आप फिर फ़ायदा ले सकते हैं। इस तरीके से आप मार्केट को समझ सकते हैं। बस एसएल देखने की ज़रूरत है और कुछ नहीं।
अगर आपको एसएल देखने नहीं आते हैं, आप टेलीग्राम पे मेरे से संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप मुझसे बताइएगा कि क्लास वन और क्लास टू दे दीजिए, मैं कोर्स की क्लास वन और क्लास टू आपको दे दूंगी, जिससे आपको बहुत बहुत फ़ायदा होगा। मार्केट में एसएल देखने आएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पे कमेंट ज़रूर कीजिए। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.